आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आपके पास प्रॉपर्टी है तो ऐसे स्थिति में कौन सा प्रॉपर्टी का दाखिल खारिज करवाना यानी कि mutation करवाना बहुत अनिवार्य है। यदि आप mutation नहीं करवाएंगे तो ऐसे स्थिति में आप बहुत लंबा जो है कोर्ट कचहरी का चक्कर में फंस सकते हैं, आपका बहुत समय और पैसा बर्बाद हो सकता है। तो ऐसे स्थिति में आपको कौन-कौन प्रॉपर्टी का दाखिल खारिज करवाना जरूरी है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। तो आप वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहिएगा। बहुत व्यक्ति वीडियो को जो है मतलब स्किप कर करके देखता है, आगे बढ़ा बढ़ा के देखता है, लोग बार बार कमेंट करके जो है क्वेश्चन करते रहते हैं। तो सभी क्वेश्चन का जवाब जो है हम वीडियो में देने का प्रयास करते हैं, तो आप लोग वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहिएगा। साथ ही साथ यदि वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए, यदि आपके पास कोई प्रॉपर्टी है और उस प्रॉपर्टी का यदि खतियान आपके पास है, चाहे आपका दादाजी के नाम से खतियान हो या फिर परदादाजी के नाम से खतियान हो या फिर पिताजी के नाम से खतियान हो, तो ऐसी स्थिति में आपको टेंशन लेने का आवश्यकता नहीं है। यदि आप दाखिल खारिज नहीं भी करवाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। हालांकि खतियान का दाखिल खारिज होता नहीं है, वहाँ पे जमाबंदी कायम किया जाता है, ठीक है। इसी को बहुत व्यक्ति खत, मतलब दाखिल खारिज ही कहता है, लेकिन खतियानी जमीन जो है उसका दाखिल खारिज बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में आपको बिल्कुल बिंदास रहना है। अब खतियान क्या होता है वो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ठीक है, इसी को खतियान कहते हैं। यदि आपका कोई प्रॉपर्टी है उसका डॉक्यूमेंट इस प्रकार का है जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, आपको टेंशन मुक्त रहना है। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्या वाला। बहुत व्यक्ति के पास ये क्या वाला होगा और ये अलग अलग कलर में होता है, ठीक है, मतलब ये समय टू समय का बात है। तो ये जो आप अलग अलग केवाला देख रहे हैं, ठीक है, ये अलग अलग समय पे बनाया गया है, अलग अलग समय पे ये केवाला तैयार किया गया है, इसीलिए ऐसा है। तो इससे कोई समस्या नहीं होने वाला है। तो यदि कोई प्रॉपर्टी आप केवाला से प्राप्त किए हैं, यानी कि खरीदे हैं किसी से भी, तो ऐसे स्थिति में ये प्रॉपर्टी जो आप खरीदे हुए हैं केवाला से आपको मिला है, तो इस प्रॉपर्टी का तो दाखिल खारिज होता है, लेकिन अनिवार्य नहीं है। आप नहीं भी करवाएंगे तो भी सर्वे होगा, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। लेकिन यदि आप कोई प्रॉपर्टी वसीयत से प्राप्त किए हैं, वसीयत के द्वारा आपको दिया गया है, या फिर कोई प्रॉपर्टी आप दान पत्र से लिए हैं, या फिर गिफ्ट डीड से मिला है, या फिर और किसी प्रकार से मिला है, ठीक है। और बहुत व्यक्ति करता है क्या, मतलब कोई वसीयत किया है तो शादी पेपर पे भी वसीयत लिखा जाता है, आप लोग जानते ही होंगे। हम जो है इससे पहले भी बनाए थे वसीयत का वीडियो कि कैसे वसीयत तैयार करवाया जाता है। तो बहुत व्यक्ति जो है अनरजिस्टर्ड वसीयत ही करवा लेता है, यानी कि वसीयत करवाने के बाद उसको रजिस्टर नहीं करता है। तो जो अनरजिस्टर्ड वसीयत है, जिसको रजिस्टर नहीं किया गया है, उसका दाखिल खारिज हर हाल में आपको करवा ही लेना है, ठीक है। या फिर आपका वसीयत रजिस्टर्ड है तो भी ऐसी स्थिति में आपको दाखिल खारिज करवा लेना है। यदि सीधा सीधा इस बात को बोले तो यदि आपके पास खतियानी जमीन है या फिर केवाला से कोई जमीन प्राप्त हुआ है, तो ऐसी स्थिति में तो मतलब नहीं करवाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है, क्योंकि खतियान का दाखिल खारिज होता नहीं है। और यदि आप कोई जमीन केवाला से प्राप्त किए हैं तो भी नहीं करेंगे दाखिल खारिज तो कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि केवाला जो होता है, कोई जमीन जो आप खरीदते हैं और वहाँ जो सेल डीड तैयार किया जाता है, वो सेल डीड कोई साधारण पेपर नहीं है, वो काफ़ी ठोस कागज होता है, ठीक है। क्योंकि रजिस्ट्री जब भी कोई ज़मीन का करवाने जाते हैं, जब सेल डीड तैयार किया जाता है तो ऐसे स्थिति में वहाँ पे एक सत्यापन किया जाता है कि जो व्यक्ति का प्रॉपर्टी था वही व्यक्ति प्रॉपर्टी बेचने आया है या फिर कोई दूसरा व्यक्ति बेचने आ गया है। तो ये सब चीज़ का जो है सत्यापन किया जाता है क्रेता और विक्रेता का। तो वहाँ पे एक सत्यापन के द्वारा जो है वो मतलब सेल डीड तैयार होता है, इसलिए उसका बहुत वैल्यू है। यदि वसीयत का बात करें या फिर दानपत्र का बात करें या फिर गिफ्ट डीड का बात करें तो ये सबसे पावरफुल होता है क्या वाला। यदि आपको कोई व्यक्ति बोले कि हम आपको ज़मीन वसीयत कर देते हैं या फिर दानपत्र कर देते हैं या फिर गिफ्ट डीड करते हैं, तो ऐसे स्थिति में आपको केवला ही करवाना है, क्योंकि केवला जो है वो काफ़ी ठोस डॉक्यूमेंट हो जाता है, ठीक है। और केवला को मतलब बहुत आसानी से रद्द नहीं करवाया जा सकता है, यानी कि केवला को कैंसिल नहीं करवाया जा सकता है। हालांकि कुछ पॉइंट है कैंसिल करवाने का, लेकिन वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। यदि आप कोई व्यक्ति से कोई प्रॉपर्टी खरीद लिए और सेल डीड तैयार करवा लिए, यानी कि केवला तैयार करवा लिए, जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तो उसको कैंसिल कराना आसान नहीं रहेगा, वो काफ़ी मजबूत कागजात हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए कोई ज़मीन यदि आप किसी से ले रहे हैं तो आपको खर्च से भागना नहीं है, आपको सेल डीड ही तैयार करवा लेना है। बहुत व्यक्ति के द्वारा ये भी क्वेश्चन हमसे किया जा रहा है कि हम जो ज़मीन खरीदे हैं जो व्यक्ति से, वो व्यक्ति तो हमको ज़मीन दे दिया है और वो भी व्यक्ति किसी से खरीदा हुआ था, तो उसके पास जो है पुराना सेल डीड था, वो व्यक्ति जो खरीदा तो उसके पास सेल डीड था। अब हम नया जो खरीदे हैं तो मेरे पास नया सेल डीड हो गया है, तो अब वो पुराना ओनर जो था, हालांकि अब वो ओनर नहीं रहा उस प्रॉपर्टी का, हम ओनर बन गए हैं, ठीक है, लेकिन वो पुराना ओनर जो है वो जो है मतलब सर्वे का फॉर्म भर दिया है। तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? देखिए, यदि कोई पुराना ओनर है, वो आपको मान लीजिए उसका खतियानी ही ज़मीन था, आपको ज़मीन बेच दिया, आप केवला करवा लिए हैं, अब वो खतियान के आधार पर गया है, सर्वे का फॉर्म डाल दिया है, तो ऐसी स्थिति में आपको बिल्कुल बिंदास रहना चाहिए और आपको भी सर्वे का फॉर्म भर देना चाहिए चाहिए जब भी सर्वे होगा, ठीक है, और आपने जो सर्वे का फॉर्म भर दिए हैं, तो ऐसी स्थिति में वो यही देखा जाएगा कि किसके नाम पे अभी वर्तमान में प्रॉपर्टी है, ठीक है। साथ ही साथ एक चीज़ यहाँ बताना बहुत महत्वपूर्ण है, यदि आपका कब्जा नहीं है, मान लीजिए आप कोई ओनर से प्रॉपर्टी खरीद लिए और उसी ओनर को छोड़ दिए, हाँ ठीक है, आप जो है दस साल अपने अंदर में रखिए, उसको जोताबाद कीजिए, तो ऐसी स्थिति में फिर आप मुश्किल में फंस सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो प्रॉपर्टी का कागजात आपके पास है उस पर कब्जा भी आप ही का बरकरार होना बहुत नेसेसरी है। तो कब्जा आप अपना ही रखिए, बहुत अच्छा रहेगा। यदि आप थोड़ा बहुत लापरवाही करेंगे, छोड़ देंगे कि दूसरा ही जोत रहा है तो क्या दिक्कत है, तो ऐसी स्थिति में आप बहुत बड़ा मुश्किल में फंस सकते हैं। हालांकि ऐसा होता नहीं है ज़्यादा, लेकिन बहुत व्यक्ति जो है मतलब एज ए फ्रेंड सर्कल ऐसा किया जाता है, ठीक है। अब जिसे प्रॉपर्टी खरीद लिया वो बोल, बोलता है कि मेरा प्रॉपर्टी चल गया, आप दो साल पाँच साल हमको छोड़ दीजिए, तो छोड़ भी देता है प्रेम पूर्वक, ठीक है। तो आपको बोलना है कि जब सर्वे हो जाएगा तब हम आपको देंगे, अभी हमको अपना अंदर में लेने दीजिए, आपको अपना कब्जा उस पर बरकरार रखना है, ठीक है। तो यदि आप सर्वे का फॉर्म भर दिए या फिर भरने वाले हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके नाम से सर्वे में खाता खुल जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है।